Yes, hello everyone, आप सभी का स्वागत है defence adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है कीर्ति पांडे और आज हम करने वाले हैं बहुत ही ताबड़तोड़ तैयारी सीआईएसएफ एग्जामिनेशन के लिए। तो C I S C I S F examination बहुत ही पास आ चुका है और जीके को लेकर बहुत सारे बच्चे हमेशा कंफ्यूज रहते हैं कि मैम यार जीके का बताओ यार, पढ़ना क्या है, करना क्या है। तो आज ये सारा जो इशू है आपका, पढ़ना क्या है, करना क्या है, बिल्कुल जय बजरंग बली बाबा, है ना। तो बजरंग बली की तरह मैंने भी लाल कपड़े पहन लिए हैं, तो उनका नाम लेते हुए आज हम सेशन को शुरू करते हैं। ठीक है, सेशन को शुरू करते हैं। बहुत सारे क्वेश्चन हैं, बहुत सारा पिक्चर भी हम आपको दिखाएंगे, चांद का सैर कराएंगे, पूरी दुनिया का सैर कराएंगे, बहुत सारे प्लैनेट का भी सैर कराएंगे, है ना। और इसी के साथ साथ बहुत सारे क्वेश्चंस, जैसे देखो जीके में क्या आता है, जीके का मतलब होता है जनरल नॉलेज, एक नॉलेज जो जनरल है, ठीक है। तो कुछ भी पूछा जा सकता है उसमें आपसे, कितने भारत में कितने स्टेट्स हैं, भारत में कितने यूनियन टेरिटरी हैं, दुनिया में ये चीज़ कहाँ मिलता है, वो चीज़ कहाँ मिलता है, या फिर क्या आपको पता है कि आप अपने नेताओं को किस तरह से चुनते हैं, क्या आपको पता है कि इतिहास में पुराने में क्या हुआ था, अकबर के पिताजी का नाम क्या है, हमीदा बानू बेगम ने हुमायूं के लिए कौन सी किताब लिखी थी, कुछ भी आ सकता है जीके में। तो सही तरीका क्या है जीके पढ़ने का? जीके पढ़ने का सही तरीका क्या है? बहुत सारे क्वेश्चंस बनाना। अगर हम जीके के लिए बहुत सारे क्वेश्चंस बनाते हैं और क्वेश्चंस के माध्यम से बहुत सारी जानकारियां प्राप्त करते हैं तो जीके पढ़ना हमारे लिए काफ़ी आसान हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, है ना, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, कुछ क्वेश्चंस को देखेंगे। तो पहला सवाल मैं से मैं आपसे पूछ रही हूँ, चांद कैसे चमकता है? How the moon is, how the moon does shine. चांद कैसे चमकता है? क्या लगता है चांद कैसे चमकता होगा? बहुत ही आसान सा सवाल आपसे जो पूछा जा रहा है कि चांद कैसे चमकता है। हाँ जी, क्या लगता है? तो सीआरपीएफ के लिए मैम हम आ गए हैं कि नहीं? हाँ बिल्कुल, देखो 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 देखो, बालक बाबू सोना छोटू। तो मैं एक बात बता दूं पहले कि जीके जो है ना, जीके ये सिर्फ सीआईएसएफ के लिए नहीं है, ये सीआरपीएफ के एग्जामिनेशन के लिए या फिर बीएसएफ एग्जामिनेशन के लिए, आगे आने वाले आईटीबीपी एग्जामिनेशन के लिए, इसके अलावा अब जो CDS में जो बेसिक क्वेश्चंस आते हैं, AFCAT में जो बेसिक क्वेश्चंस आते हैं, है ना, ये सारे एग्जामिनेशन के लिए आज हम आपसे जीके पढ़ रहे हैं और जीके आपको पढ़ा रहे हैं। तो मेरा आपसे एक विनती है, एक रिक्वेस्ट है कि आप सेशन को थोड़ा सा लाइक कर दीजिएगा और सेशन को थोड़ा सा शेयर भी कर दीजिएगा। क्या कहते हो?
स्टार्ट किया जाए सेशन। बिल्कुल, तो पहला सवाल है चांद क्यों चमकता है। तो पहला सवाल का हम आंसर देखेंगे, have their own natural light, क्या उनके पास अपना खुद की रोशनी होती है? दूसरा ऑप्शन है रिफ्लेक्ट द वीनस लाइट, तीसरा है रिफ्लेक्ट द अर्थ लाइट, और फिर है रिफ्लेक्ट द सनलाइट। क्या ये अपने रोशनी से चमकता है, क्या ये वीनस की रोशनी से चमकता है, क्या ये अर्थ की रोशनी से चमकता है, या ये सन की रोशनी से चमकता है? तो ये सन यानी कि सन की रोशनी पड़ती है किस पर? चांद पर। और चांद कैसे चमकता है? तो सन की रोशनी में चमकता है। हिंदी अंग्रेजी दोनों में हम आपको समझा रहे हैं। ये देखिए, ये आपको दिख रहा है यहाँ पे कि मून के चारों, मून जो है वो अर्थ की चारों तरफ घूमता है, और अर्थ किसके चारों तरफ घूमता है? सन के चारों तरफ घूमता है, है ना। तो आपसे यही सवाल यहाँ पे पूछा गया है। नेक्स्ट सवाल है चंद्रमा का, चंद्रमा का परिक्रम काल कितना है? तो चंद्रमा कितने टाइम में, चंद्रमा क्या करता है, अर्थ के चारों ओर कौन चक्कर लगाता है? मून चक्कर लगाता है। अर्थ किसके चारों ओर चक्कर लगाता है? तो सन के चारों ओर चक्कर लगाता है। तो अर्थ यानी कि पृथ्वी तीन सौ पैंसठ दिन में, तीन सौ पैंसठ दिन में पूरी चक्कर लगाती है सन की, है ना। तो मून कितने दिन में चक्कर लगाता है, है ना, ये बताइएगा मेरी प्यारी मैम। अच्छा मेरा प्यारा स्टूडेंट, जल्दी आंसर बताओ। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा? सत्ताईस दशमलव तीन दो दिन, ठीक है, तीन दो दिन यहाँ पर हो जाएगा, 27.32। नेक्स्ट आप देखेंगे, देखिए कितना अच्छा अच्छा पिक्चर हम आपको दिखा रहे हैं आज, इतना अच्छा अच्छा फोटो दिखा रहे हैं आपको। नेक्स्ट सवाल है कि the stars are not visible during, the stars are not visible during day because, क्यों आपको ऐसा होता है कि छोटे-छोटे जो सितारे होते हैं, जो स्टार्स होते हैं, वो आपको दिन में नहीं नज़र आते हैं? छोटे-छोटे सितारे, स्टार दिन में क्यों नहीं नज़र आते हैं? देखिए हम आपको अंग्रेज़ी में इसलिए लिखवा रहे हैं, यहाँ पे लिख के बता रहे हैं, क्योंकि सरकारी नौकरी जो लगेगा, आप बनेंगे बाबू बनेंगे, है ना, मतलब हेड कांस्टेबल बनेंगे या फिर आप एएसआई बनेंगे, तो किसी भी भाषा से भारत में आप भाग नहीं सकते। हिंदी भी आनी चाहिए, अंग्रेज़ी भी आनी चाहिए। तो हिंदी तो थोड़ी थोड़ी आती है, कुछ तो क्या बोलते हैं, किचू किचू, तो आप थोड़ा अंग्रेज़ी भी सीखिए। और हम ऐसा कोई टफ इंग्लिश नहीं बता रहे, धीरे धीरे आगे आपको क्वेश्चंस हिंदी में ही मिलेंगे, लेकिन हम चाहते हैं कि मेरे साथ साथ आप थोड़ा थोड़ा अंग्रेज़ी भी सीखिए, है ना। तो ऑफ देयर सेल्फ इल्यूमिनेशन, क्योंकि वो खुद ही में उनकी लाइट होती है इसलिए वो नहीं दिखते हैं। Stars are far away from earth, क्योंकि वो ब-, बहुत ज़्यादा दूर है पृथ्वी से। या सनलाइट इज़ वेरी ब्राइट, क्या सूरज की रोशनी इतनी चमकीली होती है कि हमें तो दिखता ही नहीं है, है ना। या फिर देयर साइज इज लार्ज, तो बहुत सारे बच्चे देखो मोहम्मद अजाज बता रहे हैं कि मैम देखिए सन की रोशनी इतनी चमकीली होती है ना कि हमें स्टार्स नहीं दिखते हैं। इस तरह के क्वेश्चंस आ रहे हैं आपके एग्जाम में। ये सारे क्वेश्चंस पता है मैंने कहाँ से उठाए हैं?
जो आपके एग्जाम में डिपार्टमेंटल होता है ना, सीआरपीएफ में, सीआईएसएफ में जो डिपार्टमेंटल एग्जामिनेशंस होते हैं उसमें इस तरह के सवाल आ रहे हैं। कितना अच्छा नज़ारा है, नज़ारे से भी सवाल है कि ऐसा क्यों होता है कि कभी-कभी मून जो है वो बहुत बड़ा दिखता है। मून के बड़े दिखने का कारण क्या है, है ना, मून के बड़े दिखने का कारण क्या है? तो क्योंकि ये एक्चुअली बहुत बड़ा है, it is very big than earth. क्या मून अर्थ से बड़ा है? बिल्कुल गलत बात है, ऐसा तो है ही नहीं। It is bigger than the sun. क्या ये सन से बड़ा है? ऐसा भी नहीं है, ठीक है। It is far away from the earth. क्या ये अर्थ से बहुत दूर है? बहुत दूर भी नहीं है, क्योंकि ये अर्थ से पास है, है ना, अर्थ के पास है, इसीलिए मून क्या होता है, बहुत हमें बड़ा दिखता है। नेक्स्ट सवाल आपके लिए है, नेक्स्ट सवाल आपके लिए है ऑप्शन, आप मेरा बात सुन लीजिए एक बार। ऑप्शन हम हिंदी इंग्लिश दोनों में आपको बताएंगे, लिखा हुआ अंग्रेजी में भले है लेकिन हम आपको हिंदी में ट्रांसलेट करके बता रहे हैं। आगे जो प्रश्न आएंगे, जो हिस्ट्री के सवाल हैं, वहाँ पे आपको हिंदी इंग्लिश दोनों में ऑप्शन मिल जाएंगे, ठीक है। चलिए चलिए, तो क्वेश्चन है, क्वेश्चन पे ध्यान दीजिएगा, बड़ा आसान सा सवाल है कि which star is head of solar system. जब आप सोलर सिस्टम के बारे में पढ़ाई करते हैं, जहां पे आपको सन मिलता है, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, है ना, ये सारे प्लेन प्लैनेट है, यानी कि बुध ग्रह, शुक्र ग्रह, आपकी पृथ्वी, मंगल ग्रह, बृहस्पति ग्रह, शनि ग्रह, अरुण और वरुण, ये सारे नौ प्लैनेट्स हैं। तो आपसे पूछा जा रहा है इन प्लैनेट्स का स्टार क्या है। स्टार का मतलब क्या होता है? स्टार का मतलब होता है जिसके पास अपनी खुद की रोशनी होती है, अपनी खुद की लाइट होती है, और इन किसी के पास स्टार नहीं है। स्टार कौन सा है? हमारा सन स्टार है, है ना। कौन चमकता है, किसके कारण हमें रोशनी मिलती है? हमारे सन के कारण। क्या पृथ्वी के पास अपनी लाइट होती है? बिल्कुल नहीं। क्या किसी और प्लैनेट के पास, क्या किसी और ग्रह के पास अपनी लाइट होती है? बिल्कुल नहीं। अपनी लाइट किसके पास होती है? तो सन के पास अपनी लाइट होती है, राइट। अगला सवाल है which is which is closest planet to the sun. तो आपने बताना है कि सन के सबसे करीब कौन है। तो आप पढ़ चुके हैं कि सन के बगल में कौन सा है, तो मर्क्यूरी है। मर्क्यूरी के बगल में कौन सा है? तो वीनस है। वीनस के बगल में कौन सा है? तो अर्थ है। अर्थ के बगल में कौन सा है? तो मार्स है, है ना। ये सब पढ़ चुके हैं। देखिए ये चारों को मैंने अलग लिखा है और उसके नीचे जो मैं लिखने वाली हूँ वो अलग है। जुपिटर मैंने लिखा है, सैटर्न मैंने लिखा है, ठीक है, यूरेनस मैंने लिखा है और नेपच्यून मैंने लिखा है, ठीक है। तो ये चारों मैंने अलग लिखा है। थोड़ा थोड़ा अंग्रेजी में भी चीज़ों को समझिए, गजब बात करते हैं महाराज, अंग्रेजी में भी देखिए, ठीक है। तो यहाँ पर सन जो है, सन के सबसे करीब कौन सा है? सन के सबसे करीब ये छोटू सा जो प्लैनेट है, ये प्लैनेट एक्चुअली इसका नाम है मर्करी, ठीक है। इसका नाम क्या है? मरकरी। मरकरी का मतलब क्या होता है? मरकरी को हिंदी में हम कहते हैं शुक्र ग्रह, ठीक है। मरकरी को हिंदी में हम शुक्र नहीं, बुध ग्रह कहते हैं। क्या कहते हैं? बुध ग्रह कहते हैं, ठीक है, बुध कहते हैं। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट सवाल है, which is the brightest planet in the universe. तो ब्रह्मांड में सबसे चमकीला कौन सी है? बहुत बारी सवाल आ चुका है। जब भी आपसे पूछा जाएगा ना कि सबसे चमकीला कौन सा है और सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा गर्म कौन सा है, ब्राइटेस्ट एंड हॉटेस्ट, ठीक है, ब्राइटेस्ट एंड हॉटेस्ट। जब भी ये पूछा जाएगा सबसे ज़्यादा चमकीला और सबसे ज़्यादा गर्म कौन सा है, तो आप बोलिएगा कि देखिए ये वीनस है। वीनस का मतलब क्या हुआ? शुक्र हुआ, ठीक है। शुक्र ग्रह जो है सबसे ज़्यादा चमकीला है और सबसे ज़्यादा ये हॉटेस्ट और ब्राइटेस्ट भी है। देखिए कितना चमक रहा है, ठीक है। चलिए अगला सवाल है, देख रहे हैं कितना चमक रहा है। तो नेक्स्ट सवाल है कि सबसे ज़्यादा अर्थ के करीब कौन सा है। तो अगर आपसे पूछा जाएगा कि सन के सबसे ज़्यादा करीब कौन सा है, तो सन के करीब आप बोलेंगे मरकरी। और अगर पूछा जाएगा कि अर्थ के सबसे करीब कौन सा है, अर्थ के सबसे करीब कौन सा है, तो अर्थ के करीब कौन सा बोलिएगा? अर्थ के करीब बोलिएगा, देखिए ये अर्थ है और ये सन है, और अर्थ के सबसे करीब कौन सा है, तो ये कौन सा स्टार है, कौन सा स्टार है, तो ये सन है। कौन सा ऐसा स्टार है जिस स्टार ऐसे बनते हैं ना, जिसके पास अपनी खुद की रोशनी होती है, जिसके पास अपनी खुद की रोशनी होती है और वो अर्थ के सबसे करीब है, तो वो सन है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल है, नेक्स्ट सवाल है कि सारे जो प्लैनेट है, सारे जो ग्रह हैं, गाइज मजा आ रहा है ना, देखिए हम बहुत जल्दी जल्दी आपको वो सारे क्वेश्चंस करवा रहे हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। बहुत ही चिंटू सवाल करवा रहे हैं, बच्चों वाले सवाल करवा रहे हैं, लेकिन हम इन सवालों में कभी-कभी गलतियां कर देते हैं, तो वो सारी गलतियों को हम यहाँ पर एकदम साफ सुथरे से ठीक करने वाले हैं, राइट। पूछा जा रहा है कि all the planet move around the sun, ठीक है, सारे प्लैनेट क्या करते हैं, सन के चारों ओर घूमते रहते हैं, घूमते रहते हैं, घूमते रहते हैं। All the planet move around the sun, है ना। तो अब आपने बताना है कि ये जो मैंने ड्राइंग बनाई है, ये ड्राइंग अंडाकार में बनाई है ना, अंडे के शेप में घूम रहे हैं, अंडे के शेप में घूम रहे हैं, तो क्या गोल बनाई है? नहीं बनाई है। क्या लाइन लाइन बनाई है? स्ट्रेट नहीं बनाई है। क्या रेक्टेंगुलर बनाई है? नहीं बनाई है। एलिप्टिकल बनाई है ना, अंडाकार बनाई है। तो देखिए ये सारे शब्द पकड़ो, अब पकड़ो, अब नौकरी लगने वाला है, एएसआई बनने वाले हो, हेड कांस्टेबल बनने वाले हो, और कोई आके बोल देगा कि एलिप्टिकल और बोलोगे कि नहीं पता है, और बोलेगा अंडाकार तो बोलोगे पता है, तो एकदम बेइज्जती नहीं करवाना है, नाक नहीं कटवाना है। तो अब थोड़ा थोड़ा अंग्रेजी भी पकड़ने का कोशिश कीजिए। ये देखिए तो हो गया आपका ब्रह्मांड के बारे में हमने बहुत सारी चीज़ें सीख ली। अच्छा एक बात बताओ, ये जो अपना अर्थ है इसको ब्लू रंग का प्लेनेट क्यों कहते हैं? देखिए हम पढ़ा नहीं रहे, आज हम बातचीत करने के लिए आए हैं और बातचीत करते करते बहुत सारा क्वेश्चन भी सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। ये जो अर्थ है इसको ब्लू रंग क्यों कहते हैं, ब्लू रंग का प्लेनेट क्यों कहते हैं अर्थ को, यही पूछा जा रहा है। नीला ग्रह क्यों कहते हैं? शिवजी का रंग नीला है इसलिए कहते हैं क्या? एयर कलर इज ब्लू, क्या हवा का रंग ब्लू होता है? बिल्कुल नहीं यार, हवा का तो कोई रंग ही नहीं होता है। हवा क्या होता है?
कलरलेस, ऑर्डरलेस, टेस्टलेस, है ना। हवा को ऐसे चाट के देखने में पता नहीं चल रहा है, ठीक है। तो land colour is blue, land का कलर तो ब्लू एकदम नहीं होता है यार, ग्रीन कलर का होता है। बिल्डिंग का कलर भी ब्लू नहीं होता है, क्योंकि पानी बहुत ज़्यादा है धरती पे, इसीलिए हमें धरती कैसी दिखती है, देखिए कितना सुंदर दिख रहा है ना, धरती कितनी दिखती है, कैसे दिखती है, ब्लू। और आप लोग भी को जब सरकारी नौकरी लग जाएगा तो इस धरती को बचाना है, ठीक है, साफ सुथरा रखना है, प्रोटेक्ट करके रखना है, तो इसीलिए हमारी धरती जो है ब्लू दिखती है। अच्छा ठीक है, इतना बात समझ गए कि सन से सबसे करीब कौन सा है मैडम, तो आपने बोला कि सन के सबसे करीब मरकरी है, ठीक है। और अर्थ के, अर्थ के सबसे करीब कौन सा प्लैनेट है ये बताइए। देखिए स्टार में तो आप बता दिए कि सन है, यानी कि सूरज है, लेकिन प्लैनेट कौन सा अर्थ के सबसे करीब है ये तो आप बताइए नहीं, ये तो आप बताइए नहीं यार। तो इसमें डाउट क्या है, देख रहे हो कितना सुंदर नज़ारा है, तो इसमें डाउट क्या है कि अर्थ के सबसे करीब, अर्थ के सबसे करीब जो सेलेस्टियल बॉडी है, यानी कि जो पृथ्वी के सबसे करीब खगोलिक पिंड है, वो कौन सा है? चांद है। एक नज़र में चांद होगा, एक नज़र में क्या था, एक शहर में चांद, भूल गए हम गाना, ठीक है। तो which is the natural satellite, एक बात बताओ कि धरती का नेचुरल सैटेलाइट यानी कि प्राकृतिक उपग्रह कहाँ कौन सा है? ऐसा माना जाता है कि मून कुछ नहीं है, मून एक्चुअली धरती से ही बाहर निकला है, तो धरती से बाहर निकलने वाला जो नेचुरल सैटेलाइट है वो मून है, ठीक है। सैटेलाइट समझते हैं ना, जैसे हम लोग भी बना बना के भेजते हैं, लेकिन हम लोग जो बना के भेजते हैं वो आर्टिफिशियल है। सैटेलाइट क्या होता है, जब तुम्हारा कोई you know वो होगा तो तुम्हारे आजू बाजू घूमते रहेगा, तो अर्थ के भी जो आजू बाजू घूमता है उसको हम सैटेलाइट कहते हैं। तो जो नेचुरल चीज़ अर्थ के आजू बाजू घूमती है उसको, वो उसका नाम क्या है, मून है, ठीक है। तो इतना आपको पता ही है। The planet do not have, do not have dash of their own. Planet के पास अपना क्या नहीं होता है? क्या प्लैनेट के पास अपना गर्मी और अपना पानी नहीं होता है? यार अर्थ के पास तो अपनी गर्मी है, अपनी भी पानी है, ठीक है। क्या प्लैनेट के पास अपना ऑक्सीजन और अपना पानी नहीं होता है? हम्म, अर्थ के पास अपना ऑक्सीजन है, अपना पानी है। क्या प्लैनेट के पास अपना वाटर और अपना लाइट नहीं होता है? वाटर तो होता है यार, अर्थ के पास अपना वाटर है, लेकिन प्लैनेट के पास अपनी हीट और अपनी लाइट नहीं होती। प्लैनेट का मतलब क्या होता है? Ma'am song is not sing, ठीक है, गाना नहीं गाएंगे। तो यहाँ पे देखो प्लैनेट के पास अपनी गर्मी नहीं होती, क्योंकि प्लैनेट को गर्मी कहाँ से मिलती है? सन से। और प्लैनेट को लाइट कहाँ से मिलता है? सन से, राइट। तो ये आप याद रखेंगे। A group of dash forming various pattern are called constellation. तो कॉन्स्टिलेशन यानी कि नक्षत्र क्या होता है?
है ना। नक्षत्र क्या होता है ये बताओ। बोलते हैं मेरा नक्षत्र ही सही नहीं चल रहा है। तो ग्रुप ऑफ, ग्रुप ऑफ सितारे जो हैं, स्टार्स, ये मिलकर क्या बनाते हैं? नक्षत्र बनाते हैं, है ना। ग्रुप ऑफ स्टार्स जो है नक्षत्र बनाते हैं। अच्छा एक बात बताओ, ग्रह के बारे में इतनी चीज़ें पढ़ ली आपने कि ठीक है ग्रह के बारे में हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़ ली, लाल रंग का ग्रह कौन सा होता है? कौन सा ग्रह जो है वो लाल रंग का है? तो मार्स यानी मंगल ग्रह लाल रंग का है। Three quarter of sun is made up of. Sun किस चीज से बना हुआ है? देखिएगा सन जो है सबसे ज्यादा हाइड्रोजन से बना हुआ है। हाइड्रोजन, तो साइंस भी थोड़ा बहुत पता होना चाहिए। हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर एक है, नंबर ऑफ प्रोटॉन भी एक है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी एक है, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन जीरो है। ये सवाल बहुत बार पूछा गया है साइंस में, ज्योग्राफी पढ़ाते पढ़ाते साइंस भी पढ़ाया जा रहा है आपको। तो सबसे पहले हाइड्रोजन, फिर हीलियम, फिर लिथियम, फिर बेरिलियम, फिर बोरोन, कार्बन पढ़े हैं ना। तो पहला जो हमारा एलिमेंट है, जो सबसे हल्का एलिमेंट है, उसमें एक इलेक्ट्रॉन है, एक प्रोटॉन है और यहाँ पर नो न्यूट्रॉन है, एक भी न्यूट्रॉन नहीं है, ठीक है। तो ये हाइड्रोजन है और हमारा सूरज जो है सबसे ज़्यादा हाइड्रोजन से बना हुआ है। सेशन समझ में आ भी रहा है कि हम ऐसे ही अपने आप से बात कर रहे हैं? और यहाँ पे मुझे 120 से ज़्यादा लोग जो हैं वो बस देख रहे हैं कि ये क्या कर रही हैं, कुछ नहीं समझ में आ रहा है। एल ए समझ में आ रही है चीज़ें? मैं थोड़ा बात कम करती हूँ, थोड़ा क्वेश्चन जल्दी जल्दी कराती हूँ, तो ऐसा तो नहीं है कि मैं बहुत जल्दी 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 बोल रही हूँ। हाँ जी एडवल जी, मैंने देख लिया आपका कमेंट, बहुत अच्छे, समझ में आ रहा है सर। अच्छा तुम लोग लाइक कर दो तो मुझे समझ में आ जाएगा कि सेशन समझ में आ रही है, चीज़ें पता चल रही हैं ना, क्या बातें चल रही हैं। हम लोग एक्चुअली आज शुरू किए हैं जीके। अगर आपको जीके पसंद आएगा, किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, सीआईएसएफ की, सीआरपीएफ की, बहुत सारे हेड कांस्टेबल और एएसआई की भारी भरकम वैकेंसी निकली है डिफेंस में, तो हमने सोचा कि भारी भरकम वैकेंसी में मैथ्स तो पढ़ ही लेते हो, रीजनिंग पढ़ ही लेते हो, हिंदी इंग्लिश में जो आता है वो भी पढ़ लेते हो, लेकिन जीके पढ़ते हो कि नहीं, ज्योग्राफी पढ़ते हो कि नहीं, पॉलिटी पढ़ते हो कि नहीं, हिस्ट्री पढ़ते हो कि नहीं, करंट अफेयर्स पढ़ते हो कि नहीं, तो ये सब का क्यों ना हम आपसे टेस्ट ले ले थोड़ा सा, तो इसीलिए ठीक है। चलिए, तो इसीलिए हमने यहाँ पढ़ा है कि कितने कुल ग्रह हैं, तो आठ ग्रह हैं, ठीक है। The planet known as earth twin, earth की तरह, पृथ्वी की तरह एकदम हूबहू उसका फोटोकॉपी कौन सा प्लैनेट दिखता है, तो वो है जुड़वा प्लैनेट दिखता है वीनस, वीनस यानी शुक्र ग्रह। अगला सवाल है पोलर स्टार, पोलर स्टार। अच्छा पता है बिहार में क्या होता है ना, बिहार में जब शादी होती है तो जो दूल्हा दुल्हन होती हैं उनको पोलर स्टार यानी कि नॉर्थ पोल यानी उत्तर दिशा में दिखाया जाता है कि देखो वहाँ पे एक स्टार है, वहाँ पे एक तारा है और वो हमेशा वैसा ही रहेगा। तो आप लोग का रिश्ता भी हमेशा ऐसा ही सुंदर और ऐसा नहीं कि डिवोर्स ले लेना है ना, तो हमेशा ऐसे अडिग होना चाहिए, तो वो पोलर स्टार दिखाया जाता है। तो उसी तरह यहाँ पे भी आपसे पूछा जा रहा है कि पोलर स्टार यानी कि किस दिशा में होता है, नॉर्थ में होता है, है ना, उत्तर दिशा में आपको पोलर स्टार दिखाया जाता है। लेकिन अगर आप ज्योग्राफी हमसे बहुत डिटेल में पढ़ने लगेंगे तो आपको पता चलेगा कि एक्चुअली वो जो पोलर स्टार होता है वो खुद स्टेबल नहीं होता है, वो भी थोड़ा सा हिल जाता है, इसलिए रिश्ते भी आजकल हिलते रहे हैं, है ना। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आप देखेंगे how many days does it take the earth to revolve around the sun. Earth को एक पूरा चक्कर काटने में, सूरज का पूरा चक्र काटने में कितना टाइम लगता है? तो अर्थ को 365 1/4, ठीक है, 365 1/4 टाइम लगता है। ठीक, बहुत सारे क्वेश्चंस हमने कर लिए। आप लोग का डिमांड था कि मैम ऑप्शन तो हिंदी में है ही नहीं, तो ऐसा थोड़ी आप लोग बोलें और काम ना हो, तो ऑप्शन हिंदी में आ गए। ठीक है, अगर आपको लगता है कि मैम आप ठीक ठाक जीके पढ़ा लेती हैं, आपसे तो पढ़ना चाहिए जीके, तो आप ना इसी चैनल पे defence adda247 पे मंडे से फ्राइडे मेरे साथ जुड़ सकते हैं तीन बजे दोपहर में। तो तीन बजे दोपहर में मैं आपको फटाफट एकदम जीके पढ़ा दूंगी। अब देखो हिस्ट्री, तो हमने आज जीके में कि पहला सवाल क्या किया, पहला सवाल क्या किया है ना, तो पहला जो टॉपिक हमारा ज्योग्राफी का था वो था खगोलिक यानी कि स्पेस, यानी कि अर्थ, मार्स, जुपिटर, ये सब चीज़ों पे हमने बात की। ठीक है, जिसमें हमने कुछ कुछ चीज़ें समझी। अगर सबसे तुमसे पूछा जाएगा सबसे छोटा प्लैनेट कौन सा है तो बोलना मरकरी, सबसे बड़ा प्लैनेट कौन सा है तो बोलना जुपिटर। ठीक है, सबसे छोटा है गया बुध, सबसे बड़ा हो गया बृहस्पति। सबसे अर्थ के करीब कौन सा है तो बुध, मरकरी। लेकिन सबसे ज़्यादा गर्म और सबसे ज़्यादा चमकीला कौन सा है तो वीनस। तो इस तरह से सवाल आते हैं जो 20 सवाल हमने कर लिए। अब हम करेंगे इतिहास के सवाल। तो क्या आप लोगों ने पहले कभी इतिहास पढ़ा है या नहीं पढ़ा है? अब कुछ बच्चे बोल रहे हैं मैम मैम एक बात बताओ, पहले तो इंग्लिश में ऑप्शन था तो भी दिक्कत था, अब आप हिंदी में ऑप्शन दे रही हैं। बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं मेरे को हिंदी नहीं आती। ओ my god, so much अंग्रेज इन द क्लास. ठीक है, हम सारा ऑप्शन बता रहे हैं, टेंशन नहीं लेना है। 1857 का विद्रोह कहाँ हुआ? ठीक है, तो क्या हुआ कि अंग्रेजों अंग्रेज की एक कंपनी बनी थी 1600 में। ठीक है, 1600 में क्या हुआ, एक कंपनी बनी ईस्ट इंडिया कंपनी। एकदम ही खतरनाक कंपनी थी। ये लोग को कोई मतलब नहीं था मानवता से। ये लोग क्या करते थे, खाली ट्रेडिंग करते थे, खाली व्यापार करते थे। तो व्यापार करने के लिए ये कंपनी कहाँ आ गई, भारत। और ये कंपनी भारत पता है कब आई थी, 1608 में। ये कंपनी के सबसे पहले व्यक्ति, उनका नाम था William William Hawkins. William Hawkins, Hawkins Hawkins cooker वाले नहीं है, ठीक है, कुकर मत बोल देना, लेकिन हाँ हॉकिंस कुकर आता है, उससे नाम याद रहेगा हॉकिंस। ठीक है, तो हॉकिंस जो हैं एक शिप पर बैठ के आए थे, एक शिप, एक जहाज, ठीक है, बड़ा सा जहाज था, मेरा जहाज तो बहुत छोटा है, ठीक है, तो एक जहाज पर बैठ के आए थे। और इस जहाज का नाम पता है क्या था? इस जहाज का नाम था लाल ड्रैगन, रेड ड्रैगन। तो रेड ड्रैगन पर बैठकर एक व्यक्ति आया ईस्ट इंडिया कंपनी से, और ये 1608 में ये व्यक्ति आया। और ये व्यक्ति जो है कहाँ पे आया? अच्छा, अंग्रेज जो है सबसे पहले कहाँ आए? तो अंग्रेज जो है, अंग्रेज जो है सबसे पहले आए थे सूरत में, सूरत में, ठीक है। सूरत मेरी सूरत नहीं, तुम्हारी भी सूरत नहीं, ये गुजरात का सूरत है, गुजरात में एक शहर है, है ना, गुजरात आप समझते हैं ना, तो गुजरात में एक शहर है सूरत, यहाँ पर सबसे पहले अंग्रेज आए। सुनोगे ध्यान से, क्वेश्चन आंसर तो करते ही हैं, थोड़ा थोड़ा कहानी भी सुन लेना, है ना। बोल रहा है कि आप अगर मुझे पढ़ाएंगी तो मैं प्रधानमंत्री बन जाऊंगा। प्रधानमंत्री बनने के लिए चाय बेचो, पढ़ के क्यों रहे हो, ठीक है, ठीक है। तो पहला सवाल हमने क्या पढ़ा, ईस्ट इंडिया कंपनी कब बनी? 1600 में बनी। ईस्ट इंडिया कंपनी का सबसे पहला व्यक्ति जो भारत आया वो कब आया? 1608 में आया। व्यक्ति का नाम क्या था? विलियम हॉकिंस नाम था। किस शिप पर बैठ के आया? रेड ड्रैगन पर बैठ के आया। कहाँ आया? सूरत में आया, ठीक है। इतना बात समझ में आ गया, ओके। तो अब 1608 में ये कंपनी आ गई और सबसे पहले इस कंपनी से ने सोचा कि हम बनाएंगे अपना फैक्ट्री। फैक्ट्री, उसमें कुछ बनता था क्या? कुछ बनता नहीं था। फैक्ट्री यानी कि दुर्ग, यानी कि वो एक जगह को घेर लेंगे और बोलेंगे ये जगह मेरा है। तो इन्होंने शुरू कर दिया सूरत में एक जगह बनाना। लेकिन जहांगीर ने कहा, जहांगीर ने कहा, उस समय कौन थे मुगल राजा? उनका नाम था जहांगीर। जहांगीर ने कहा अरे अरे रुको भाई, हमको नहीं बनाना है तुम्हारा फैक्ट्री। तो पूछा जाता है कि अंग्रेज अंग्रेजों ने सबसे पहली फैक्ट्री कहाँ बनाई? तो आप बोलिएगा मसूलीपट्टनम में बनाई। मसूलीपट्टनम कहाँ है? तो उस समय मद्रास में था। और दूसरी फैक्ट्री कहाँ बनाई? तो सूरत में बनाई। उस समय मुगल जहांपनाह कौन थे? तो मुगल राजा जो थे उनका नाम था जहांगीर। जहांगीर थे मुगल राजा, और इन्होंने कहा अंग्रेजों को कि जाओ तुम बना लो फैक्ट्री। तो सूरत में फैक्ट्री नहीं बनाने दिए। फिर पहले फैक्ट्री कहाँ बनकर तैयार हुई? मसूलीपट्टनम में, और दूसरी फैक्ट्री सूरत में। तो इस तरह से अंग्रेजों ने हम पे शासन करना शुरू कर दिया दम, ठीक है। तो अंग्रेजों ने शासन करना शुरू कर दिया। 1857 में हमने कहा अढ़ाई साल हो चुका है तुम्हारे शासन का और एकदम हमको मजा नहीं आ रहा है, अब तुम लोग भागो, ठीक है। तो हम लोगों ने क्या किया, 1857 में रिवोल्ट कर दिया। रिवोल्ट कहाँ से शुरू हुआ? रिवोल्ट कहाँ से शुरू हुआ, है ना? सब क्लास से आ रहा है जा रहा है, नहीं नहीं समझ में आ रहा है। क्रांति कहाँ से शुरू हुई? तो क्रांति मेरठ से शुरू हुई। क्रांति कहाँ से शुरू हुई? क्रांति सबसे पहले मेरठ से शुरू हुई। क्या आपको मेरा जो पढ़ाया हुआ अभी तक जो मैंने बोला समझ में आया, है ना? बताइए, यहां तक समझ में आया नहीं समझ में आया?
नहीं समझ में आया? डिटेल ज़्यादा हो रहा है या डिटेल तो पूछा जाता है यार क्वेश्चन में, ठीक है। तो ये आपका पहला सवाल था। दूसरा सवाल आपसे पूछा जा रहा है कि अचानक से ये जो क्रांति हो गई 1857 की, ये क्रांति हुई क्यों? ये जो रिवोल्ट है ये क्रांति हुई क्यों? ठीक है, देखिए कुछ कुछ बच्चे जो हैं वो यहाँ पढ़ने आए हैं, कुछ कुछ बच्चे जो हैं वो यहाँ नहीं पढ़ने आए हैं। तो जो बच्चे नहीं पढ़ने आए हैं वो तुम लोग टाटा बाय बाय कर लो, जो बच्चे पढ़ने आए हैं वो लोग रुको बस, ठीक है। चलिए, तो अगला सवाल है कि ये 1857 का विद्रोह हो गया, तो क्या आप जानते हैं कि अंग्रेजों ने एक बारूद बनाया, उस बारूद को मुंह से ऐसे छीलना होता था और फेंकना होता था। तो जो मुंह से बारूद छीलना होता था उस बारूद में कहा गया कि गाय का मांस था जिसको आप बीफ कहते हैं और सुअर का मांस था जिसको आप पोक कहते हैं। तो मुस्लिम सुअर के मांस को हाथ नहीं लगा सकते, हिंदू गाय के मांस को हाथ नहीं लगा सकते। तो क्योंकि चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग किया गया था इसीलिए ये क्रांति की शुरुआत हुई, इसीलिए इस क्रांति की शुरुआत हुई। फिर पूछा जा रहा है कि अच्छा एक बात बताओ कि कौन सा वो पहला भारतीय सिपाही था, कौन था वो सिपाही जिसने चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग करने से इनकार कर दिया? इन्होंने कहा कि नहीं, मैं तो बिल्कुल सच्चा हिंदुस्तानी हूं और मैं ये चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग नहीं करूंगा। अंग्रेज़ों ने तो हमें हमें फूट डालने के लिए चर्बी वाले कारतूस जो हैं वो शुरू किए हैं। तो ये कौन थे? मंगल पांडे थे। मंगल पांडे कौन थे? मंगल पांडे जो हैं सैनिक थे और मंगल पांडे अंग्रेज के जो अंग्रेज़ों की आर्मी थी उसमें सैनिक थे। तो क्या आपको पता है कि जैसे आप लोग भी सेना में जाना चाहते हैं, सीआरपीएफ सीआईएसएफ की तैयारी कर रहे हैं, तो आप लोगों का भी बटालियन का नाम होगा ना, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। तो मंगल पांडे जो हैं वो किस बटालियन से थे? मंगल पांडे चौंतीसवें नेटिव इन्फेंट्री से थे, ठीक है। नेटिव, नेटिव का मतलब होता है, इन्फेंट्री का मतलब होता है पैदल सेना, नेटिव यानी कि वहां की ही लोग, ठीक है। तो चौंतीसवें थर्टी फोर्थ इन्फेंट्री के थे। तो इस 1857 के रिवोल्ट में बहुत लोग आए और बहुत अलग अलग जगह से उन्होंने रिवोल्ट का सपोर्ट किया। जैसे कि कानपुर से कौन थे? तो कानपुर से थे नाना साहेब। नाना साहब ने, और इनके साथ कौन थे? तो तात्या टोपे थे। तात्या टोपे ने इनके साथ सपोर्ट किया। साथ ही साथ साथ ही साथ देखो बनारस इलाहाबाद तो नहीं पूछा पूछा जाता है। बिहार से कौन थे? तो बिहार से थे बाबू कुंवर सिंह। बिहार से कौन थे? बाबू कुंवर सिंह जो है वो यहाँ से थे, बाबू कुंवर सिंह, ठीक है। उसके बाद आपसे पूछा जाता है कि दिल्ली से कौन थे? तो दिल्ली से खुद बहादुर शाह जफर थे। ये याद रखिएगा, पूछा जाता है मैच द फॉलोइंग में। दिल्ली से कौन थे? तो बहादुर शाह जफर थे। कानपुर से कौन थे? नाना साहेब और तात्या टोपे थे। बिहार से कौन थे? तो वीर कुंवर सिंह थे बिहार से। और हर एक व्यक्ति को पता होगा भारत में कि झांसी से कौन थी, तो झांसी से वो रानी थी जिनका नाम हम बहुत गर्व से लेते हैं, रानी लक्ष्मीबाई। तो झांसी रानी की झांसी झांसी से थी। आपसे क्या पूछा जा रहा है कि बेगम हजरत महल कहाँ से थी? तो बेगम हजरत महल जो है ये लखनऊ से थी। लखनऊ को पुराने समय में अवध भी कहा जाता है। लखनऊ को क्या कहते थे हम लोग? अवध भी कहते थे। अगला सवाल है, सेशन पसंद आएगा तो एक बार सेशन को लाइक कर दीजिएगा और थोड़ा सा एडवल, आप तो ग्रुप में हैं तो ग्रुप में सेशन को शेयर भी कर दीजिए, है ना। तो सारे लोग सेशन को लाइक कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए अगला सवाल है कि गवर्नर जनरल 1857 में कौन थे? कौन थे वो गवर्नर जनरल जिन्होंने 1857 का रिवोल्ट यानी कि क्रांति देखा था? तो इन गवर्नर जनरल का नाम क्या था? लॉर्ड कैनिंग। लॉर्ड कैनिंग वो गवर्नर जनरल थे जिन्होंने 1857 की क्रांति देखी थी। ये आखिरी गवर्नर जनरल और सबसे पहले वाइसरॉय बने थे। तो ये याद रखेंगे कि रानी ने इनको क्या बनाया? वाइस राय बनाया, वाइस राय बनाया, ठीक है। रानी ने इनको क्या बनाया? वाइस रॉय बनाया। ये थे गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग। अगला सवाल है, who among the following leaders of the revolt of 1857 was first to sacrifice himself? सबसे पहली अपनी कुर्बानी, अपना बलिदान किसने दिया था? इनका नाम आप बताएंगे। मजा नहीं आ रहा है क्या क्लास में? नहीं याद हो रहे हैं क्वेश्चंस? हिस्ट्री तो बहुत इंटरेस्टिंग होती है, बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं हिस्ट्री से और सारे क्वेश्चंस यहीं से आते हैं। हाँ ठीक है, ठीक है। नवाबों का शहर भी कहते हैं लखनऊ को, ये राघव बता रहे हैं। अगला सवाल है कि सबसे पहले अपनी बलिदान दिए थे Mangal Pandey. Who led the soldiers in Kanpur in the revolt of 1857? तो अभी मैंने आपको बोला कि कानपुर, कानपुर में सेनाओं का नेतृत्व किसने किया था? कानपुर में सेनाओं का नेतृत्व किसने किया था? इनका नाम क्या है? तो कानपुर में सेना का नेतृत्व जो है नाना साहेब ने किया था। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल है, who was the most important element of the power of the revolt of 1857? तो सबसे इंपॉर्टेंट क्या चीज हुई, सबसे जरूरी क्या चीज थी, सब कारण शक्ति, विद्रोह का जो पूरा शक्ति था वो कहाँ से आया था? विद्रोह का शक्ति वहां से आया था जो आजकल भारत में थोड़ा सा कम दिख रहा है, वो है हिंदू मुस्लिम एकता। यहाँ पर कोई हिंदू नहीं था, कोई मुस्लिम नहीं था, और अंग्रेज जो है वो 1857 का है ना ये रिवोल्ट देखकर डर गए और उनको समझ में आ गया कि अगर हिंदुस्तान को कमज़ोर करना है तो सबसे पहले हिंदू और मुस्लिम को अलग अलग करना बहुत ज़रूरी है, राइट right? चलिए अगला सवाल हम देखते हैं कि what was the original name of Rani Lakshmibai? रानी की लक्ष रानी लक्ष्मीबाई का मूल्य नाम क्या, असली नाम क्या था? तो इस मूवी, इस पे तो मूवी भी बन चुकी है, इस पे तो मूवी भी बन चुकी है। पहली बार हिस्ट्री पढ़ रहे हैं लेकिन हिस्ट्री इंटरेस्टिंग लग रहा है। ये तो मे, मेरे लिए काफ़ी अच्छी बात है, है ना, कि बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं कि मैम हम पहली बार पढ़ रहे हैं ये 1857 का रिवोल्ट, लेकिन हमको लगता है कि ये मज़ेदार है। Thank you, thank you so much. एक बच्चा है जिसका नाम है लखनऊ सुपर जायंट, अच्छा आईपीएल का बहुत बड़ा फ़ैन लग रहा है ये बच्चा मुझे। मणिकर्णिका, बहुत बढ़िया। मणिकर्णिका जो है, मणिकर्णिका एक्चुअली बनारस को कहते हैं। बनारस में जन्म हुआ था रानी लक्ष्मीबाई का और इनका नाम क्या था? मणिकर्णिका था, ठीक है। न, अगला सवाल चलिए, जनगण मन किसने लिखा है? आपको पता होगा रविन्द्रनाथ टैगोर ने लिखा है। और जनगण मन क्या है? हमारा राष्ट्रीय गान है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक हमारा राष्ट्रीय गीत भी है, राष्ट्रीय गीत जिसका नाम है वंदे मातरम, है ना, वंदे मातरम। और अभी अभी हमने 26 जनवरी पार हुआ है, है ना, परसों ही था, तो 26 जनवरी के दिन हम दोनों चीज़ गाते हैं, जनगण मन भी गाते हैं, वंदे मातरम भी गाते हैं। तो वंदे मातरम किसने लिखा था, क्यों लिखा था, किस किताब में लिखा था और ऐसा क्या चीज़ था जिससे वो बहुत ज़्यादा प्रेरित हो गए? तो एक लाइन का कहानी सुनाएंगे, इससे आपके चार पांच क्वेश्चंस बन जाएंगे। तो सबसे पहले आप देखिएगा कि बंकिम चंद्र चैटर्जी या कहीं कहीं बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय भी लिखा रहता है, इन्होंने एक किताब लिखी, इन्होंने एक किताब लिखी, किताब का नाम था आनंद मठ। इन्होंने ये किताब क्यों लिखी? क्योंकि बंगाल में एक सन्यासी विद्रोह हुआ था, बंगाल में एक सन्यासी विद्रोह हुआ था, सन्यासी विद्रोह हुआ था और सन्यासी विद्रोह से बहुत ज़्यादा प्रेरित हो गए थे कौन? बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय। और बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने किताब लिख डाली आनंद मठ, और आनंद मठ में एक जगह उन्होंने एक कविता लिखी है और वो कविता है वंदे मातरम, और वंदे मातरम वहीं से हमारा राष्ट्रीय गान बन गया। समझ में आ रही है चीज़ें आप लोगों को? मज़ेदार लग रहा है इतिहास। हिस्ट्री बहुत इंटरेस्टिंग है और हिस्ट्री के कई सवाल आते हैं और मुझे ऐसा लगता है कि हर एक बच्चा जो सोच रहा है कि आगे जाकर भारत माता की रक्षा करना है, भारत माता की सेवा करनी है, उनको पता होना चाहिए कि आज की जो भारत माता है वो किसके बलिदान के कारण आज़ाद है, है ना। और उनके बलिदान के बारे में, उनके बारे में पढ़ना हमारा सौभाग्य भी है और उसको पढ़ना बहुत ज़रूरी है अगर आप सरकार में जाना चाहते हैं और आप के अंदर ये सेवा का भावना है तो सेवा की भावना के लिए आप उनके बलिदान को पहले समझिए जिन्होंने अपना सर्वोच्च बलिदान दिया। आप देखो जो फैक्ट बात है, आप इस नौकरी को चाहते हैं ताकि आपके घर का आर्थिक स्थिति, सामाजिक स्थिति और बहुत सारी चीज़ें बेहतर बन सके, आपको एक सरकारी नौकरी मिल सके, है ना। लेकिन वो उस, उस व्यक्ति के बारे में सोचिए जो ये सब चीज़ कुछ नहीं चाहता। शायद हम आज उनका नाम भी नहीं जानते हों बहुत लोगों का, बहुत कम लोगों के बारे में हम पढ़ते हैं, उनको कुछ, उनके अंदर निस्वार्थ थे वो, लेकिन उनके अंदर बस एक जज्बा था कि मुझे भारत माता के लिए कुछ करना है। उस जज्बे के आगे, उस एनर्जी के आगे कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं, पूरे ब्रह्मांड में कुछ भी नहीं है। तो उस भावना को आपको समझना होगा, है ना। यस।
हाँ बिल्कुल, मैं देख रही हूँ सारे, बहुत सारे बच्चे हैं जिन्होंने बहुत सारे सही आंसर दिए। भूदान, भूदान मूवमेंट शुरू हुआ था, भूदान आंदोलन शुरू हुआ था। कि भूदान आंदोलन क्या था? ये कहा गया कि भाई तुम लोग तो इतने बड़े बड़े अमीर आदमी हो, उद्योगपति हो, तुम लोग के पास तो इतना ज़मीन है, उस ज़मीन को हमको अगर नहीं दोगे तो हम कहाँ से बनाएंगे सरकारी हॉस्पिटल, कहाँ से बनाएंगे हम सरकारी स्कूल, कहाँ से हम लोगों के लिए बहुत सारी सेवाएं देंगे। तो भूदान योजना शुरू किया विनोबा भावे ने। इससे एक सवाल और आता है कि क्योंकि सत्याग्रह नहीं चल पा रहा था गांधी जी का, तो बहुत लोगों ने व्यक्तिगत सत्याग्रह भी शुरू किया, यानी कि अकेले हम सत्याग्रह करेंगे, हम किसी को डिस्टर्ब नहीं करेंगे। तो सबसे पहले व्यक्तिगत सत्याग्रही कौन थे? तो वो भी विनोबा भावे ही थे। Who is the author of the book? Author of the book Life Divine. Life Divine किताब, पुस्तक किसने लिखा है, ये सवाल आता है। दो पुस्तक का सवाल और आता है। हो सकता है कि आप लोग को लग रहा होगा कि हम आपका कमेंट नहीं देख रहे हैं, लेकिन यकीन मानिए मेरे पास बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो मुझे आज आपको करवाने हैं। आपका समय बिल्कुल भी हम बर्बाद नहीं करना चाहते हैं और आप सबका कमेंट हम देख रहे हैं। सारे बच्चे जो हैं वो पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ए बी सी डी लिख रहे हैं, और जो बच्चे नहीं कर रहे हैं पार्टिसिपेट, उनसे आग्रह है कि आप बिल्कुल पार्टिसिपेट कीजिए। ये जो सेशन है बिल्कुल फ्री में आपके लिए लाया गया है ताकि आप पढ़ाई जो है वो कर पाएँ, है ना। तो यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर आप देखेंगे कि क्या टाइम है, क्या चीज़ पूछ रहे हैं कि ये किताब लाइफ डिवाइन किसने लिखा है, तो ये अरविंद घोष ने लिखा है। महात्मा गांधी के दो सवाल पूछे जाते हैं, तो यहाँ पे देखिए कि हरिजन, हरिजन नाम का एक जर्नल महात्मा गांधी ने लिखा है। यंग इंडिया किसने लिखा है, तो ये महात्मा गांधी ने लिखा है। My experiment with truth, experiment with truth यानी कि सच्चाई जो ट्रुथ है जिसके पे चलते थे, experiment of truth, Mahatma Gandhi इन पे चलते थे, तो ये भी किताब इन्होंने ही लिखा है, माय एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ। तो ये तीन चीज़ महात्मा गांधी से पूछी जाती है। नेक्स्ट सवाल आपसे पूछा जा रहा है, हाँ बेटा सीआरपीएफ में हेल्प करेंगे, बिल्कुल सीआरपीएफ के लिए एक सवाल है, इसीलिए हम पहले ही साहिल सर के सेशन में जब आप लोग की तादाद बहुत ज़्यादा थी तो हम जाके बोल दिए कि देखिए ये जीके का सवाल हम आपसे लिखवा रहे हैं, आपको बता रहे हैं, भले सीआईएसएफ लिखा गया है लेकिन सीआईएसएफ सीआरपीएफ सब जगह यहाँ पे पूछा जा रहा है ये सवाल, ठीक है। चलिए ओके, अगला अगला सवाल हम देख रहे हैं। जसमीत आपका आंसर सही है। ए के चौधरी का, सत्यम कुमार बहुत सारा जानकारी दे रहे हैं, ये फियोनिक्स किताब के बारे में भी बता रहे हैं सत्यम कुमार जो गांधी जी ने लिखा है, है ना। ये सवा, सारे सवाल सुजीत जी बिल्कुल आएंगे, सीआरपीएफ में बिल्कुल हेल्प करेंगे। हाँ मुझे भी नहीं समझ में आ रहा है कि बच्चों की तादाद क्यों कम है। बच्चे जो हैं वो रीजनिंग पढ़ना चाहते हैं, मैथ्स पढ़ना चाहते हैं, लेकिन जब भी जीके आता है तो बच्चे डर जाते हैं। लेकिन मैं तो बिल्कुल कहानी की तरह बता रही हूँ आपको, कोई डरावनी वाली चीज़ तो बता नहीं रही हूँ। शक्ल भी मेरी डरावनी मेरे को नहीं लग रही है, ठीक है। तो अब देखते हैं Bengal, Bengal Asiatic Society of Bengal, ये किताब लिखा गया है, ये ओरिजिनेटर है, यानी कि एक संगठन बनाया गया था, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल, ये सवाल भी बहुत बार पूछा जा चुका है। तो ये सर विलियम जोन्स ने बनवाया था। आप लोगों ने जैसे बोला ऑप्शन हिंदी में चाहिए, ऑप्शन हिंदी में आ चुके हैं, तो आपकी बात मैं मान रही हूँ, मेरी बात कोई नहीं मान रहा है। एकदम ऑनलाइन क्लास में यही सब बदमाशी चलता है, ठीक है। चलिए, भारत की संविधान सभा किसके अनुसार गठित की गई थी? अब देखो, तुम कह रहे हो देश आज़ाद करना है, मैंने कहा ठीक है। देश आज़ाद करके देश अपने हिसाब से चलाना है, मैंने कहा ठीक है। एक किताब बनाना है जो कि देश में बहुत सारे नियम कानून को बता सके और पूरा हर एक भारतीय उस किताब को सर्वोच्च रखे और कॉन्स्टिट्यूशन की सबसे ज़्यादा हम इज्जत करते हैं। लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन यानी संविधान बनाने के लिए हमें संविधान सभा भी तो बनाना पड़ेगा। 26 जनवरी क्यों मनाया जाता है? 26 जनवरी इसीलिए मनाया जाता है क्योंकि 9 दिसंबर, सुनिएगा बड़ा इंटरेस्टिंग कहानी है, 9 दिसंबर 1946 को हमने एक संविधान सभा बनाया। इस संविधान सभा में हमने बहुत सारे लोगों को चुना, अप्रत्यक्ष तरीके से, इनडायरेक्ट तरीके से। ये लोग जो है, लोग बैठे, कब तक बैठे? दो साल, टू इयर्स, टू इयर्स, और उससे आगे बताओ, टू इयर्स ग्यारह महीना, इलेवन मंथ, ठीक है, अट्ठारह दिन। तो करीबन करीबन तीन साल के लिए ये लोग बैठे और बहुत ज़्यादा सोच विचार, बहुत ज़्यादा सोच विचार करने के बाद इन्होंने फाइनली फाइनली 26 नवंबर 26 नवंबर 1949 को एक किताब लिखकर तैयार किया। उस किताब को आप कहते हैं संविधान। और वो संविधान जो है, वो संविधान जो है, वो संविधान को लागू कब किया गया? तो संविधान को लागू किया गया 26 जनवरी 1950 में। और इसी के कारण कारण आप गणतंत्र दिवस मनाते हैं। गणतंत्र दिवस जो कि 26 जनवरी 1950 को मनाई जाती है, इसी के कारण मनाते हैं क्योंकि ये संविधान लागू हुआ। अब यहाँ पे पूछा जाता है कि संविधान लागू आपने कर दिया, संविधान सभा आपने बना दिया, इस संविधान सभा के अध्यक्ष का नाम बताइए, तो आप बोलेंगे भारत के पहले प्रेसिडेंट डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी इस संविधान के सबसे पहले, इस संविधान के सबसे पहले अध्यक्ष बने। साथ ही साथ आप बताइएगा कि अरे अरे मैडम 1947 में देश आजाद हुआ है, 1946 में बना दी संविधान सभा, तो कोई परमिशन तो ली होंगी, कहीं से तो कुछ पूछा गया होगा किस एक्ट के तहत बना था संविधान सभा? तो संविधान सभा बना था कैबिनेट मिशन, कैबिनेट मिशन योजना से बना था। कैबिनेट मिशन में तीन लोग आए थे, है ना। इन लोगों ने कहा कि चलो ठीक है, हमने भारतीयों को दे दिया परमिशन संविधान सभा बनाने का, और भारतीयों ने संविधान सभा के मदद से बना दिया संविधान भारत का, है ना। मज़ेदार लग रहा है, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग नहीं लग रही?
मेरी क्लासेस तीन बजे होती है, दो क्लासेस होती है मेरी करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स हर एग्जाम में आता है, तो इसी चैनल पे आपको मंडे से सैटरडे मिल जाएगा रोज सुबह आठ बजे आपकी करंट अफेयर्स की क्लास, रोज सुबह आठ बजे। और अगर तुमको लगता है यार मैडम करंट अफेयर्स तो आप पढ़ा देती हैं, सबको जग जाहिर है कि आप करंट अफेयर्स पढ़ाती हैं, लेकिन ये जो जीके वाला पढ़ा रही है, इतिहास, भूगोल, राजनीति, है ना, अर्थशास्त्र, यहाँ से तो बहुत सारे सवाल आते हैं। ये जो ल्यूसेंट वगैरह का किताब हम पढ़ते हैं तो ये सारे सवाल तो हम बनाते नहीं हैं, तो ये ल्यूसेंट कंप्लीट करवा देंगी क्या? तो बिल्कुल कंप्लीट करवा देंगे, है ना, क्यों नहीं करवाएंगे। तो ये तीन बजे आपकी क्लास होती है, उसकी उस क्लास का नाम CDS लिखा रहेगा, लेकिन वो क्लास आपके लिए बहुत ज़रूरी है। जो बच्चे मुझे फर्स्ट टाइम देख रहे हैं उनको मैं ये बात बता दूं। चले फिर नेक्स्ट है कि the first Indian Nobel laureate. एक बात बताओ, नोबेल पुरस्कार हमेशा सुनते हैं, 2023 में भी सुने, 2022 में भी सुने, हर साल मिलता है। किस किस फील्ड में मिलता है? लिटरेचर यानी कि साहित्य की फील्ड में मिलता है, लिविंग साइंस मेडिसिन के फील्ड में मिलता है, फिजिक्स मिलता है, केमिस्ट्री में मिलता है और पीस में भी मिलता है, ठीक है। तो पहले भारतीय या पहले नॉन यूरोपीय कौन थे जिनको ये नोबेल प्राइज मिला था? तो ये थे रविन्द्रनाथ टैगोर। रविन्द्रनाथ टैगोर को उनके पुस्तक गीतांजलि, जिसमें बहुत सारे बहुत सारे पोएम्स लिखे हुए हैं, बहुत सारे पोएम्स लिखे हुए हैं गीतांजलि के लिए इनको रविन्द्रनाथ टैगोर को प्राइज मिला था, है ना। बहुत सारे बच्चे हैं क्लास की तारीफ कर रहे हैं, मुझे मल्टी टैलेंटेड भी बोल रहे हैं। मैं आज ही अपने पापा को ये बात बताऊंगी कि मुझे मल्टी टैलेंटेड कहा जा रहा है, है ना। और बिल्कुल ये क्लास जो है वो अभी आठ बजे तक चलेगी और आठ बजे के बाद आप लोगों को मज़ा आएगा, है ना, लगेगा कि हिस्ट्री बहुत ये इंटरेस्टिंग है। चलिए ठीक है, तो यहाँ पे आप देखेंगे अगला सवाल क्या है कि where is our national song Vande Mataram compiled. किस किताब में लिखा गया है, किस किताब में लिखा गया है वंदे मातरम के बारे में? तो आनंद मठ में लिखा गया है वंदे मातरम के बारे में। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है on which year is national calendar of India. तो देखो हम एक कैलेंडर चलाते हैं, ठीक है, नेपाल अलग कैलेंडर चलाता है, नेपाल विक्रम संवत के अकॉर्डिंग चलता है। क्या आप जानते थे कि भारत में जो हमारा सरकार है, भारत में सरकार शक कैलेंडर, शक के राजा थे, शक राजा के अनुसार ये कैलेंडर चलाया जाता है, शक कैलेंडर। चलें अगला सवाल है who Who was the architect of Northern and Southern Division of Central Secretariat, यानी कि दिल्ली में जो केंद्रीय सचिवालय है जहां पर सारे लोग रहते हैं, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, करवत कर्तव्य पथ बनाया गया है वहां पे, है ना, उसके उत्तरी और दक्षिणी खंड के वास्तुकार यानी कि उसके आर्किटेक्टर कौन है? तो इनका नाम क्या है? इनका नाम है एडवर्ड ल्यूटेंस। एडवर्ड ल्यूटेंस इनका नाम है। अगला सवाल आपके लिए है which of the following which of the following is not a work of Rabindranath Tagore. Rabindranath Tagore ने इनमें से कौन सा किताब नहीं लिखा है, कौन सी कृति है जो रविन्द्रनाथ टैगोर की नहीं है? तो कपाल कुंडला इनकी कृति नहीं है। इसके अलावा आपको कुछ किताब याद रखने पड़ेंगे यार मेरे को नहीं मज़ा आ रहा है, मुझे भी बिल्कुल मज़ा नहीं आ रहा है, लेकिन किताब तो नाम याद रखने पड़ते हैं ना, जैसे चित्रा, द कोर्ट डांसर, चित्रांगना, ये सारे किताब जो हैं वो आपने याद रखने हैं। पोएट इकबाल का नाम आपने सुना होगा। पोएट इकबाल के बारे में पूछा जा रहा है कि ये सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, है ना, ये पोएट इकबाल ने लिखा था। पोएट इकबाल भारत में कहाँ से थे? तो पोएट इकबाल पंजाब से थे, ठीक है। अगला सवाल है मुस्लिम लीग, मुस्लिम लीग में सबसे पहले क्या किया था? मुस्लिम लीग बनी थी 1606 में, और 1606 में आगा खान के अध्यक्षता में मुस्लिम लीग बनाई गई, और वो मुस्लिम लीग जिसको जिन्ना ने ज्वाइन किया, और जिन्ना ने फिर एक सपना देखा। सबसे पहले पाकिस्तान शब्द का प्रयोग किया गया चौधरी रहमत अली द्वारा, और जिन्ना ने सपना देखा एक अलग प्रांत बनाने का, एक अलग देश बनाने का, जो कष्ट अभी भी हम सभी के मन में है, है ना। तो हमें आज़ादी तो मिली, लेकिन आज़ादी के साथ हमें पार्टीशन भी मिला, तो हम अलग हो गए, पाकिस्तान को अलग बनाया गया। तो मुस्लिम लीग एक मुक्ति दिवस मनाती है, लिबरेशन डे मनाती है, ये 1939 में मनाती है, ठीक है। तो इस तरह से बहुत सारी इतिहास में बहुत सारे पन्ने हैं जो आपको पता है। अभी भी अगर मैं मैंने इतने खुद से पढ़ा है, बच्चों को पढ़ाया है, इतने सारे बैचेस लिए हैं, लेकिन जब भी आज भी मेरे हाथ में कोई ऐसा किताब पढ़ता है हिस्ट्री का, तो मैं स्टार्टिंग से पढ़ना शुरू करती हूँ, और हर बार मुझे लगता है कि ये जो टाइम आता है ना 1940, 41, 42 और 47 तक, हर बार मुझे लगता है कि इस बार पार्टीशन ना हो, मतलब हर टाइम मुझे मूवी जैसा लगता है कि अब पार्टीशन होने वाला है, पार्टीशन होने वाला है। तो इस तरह से इंटरेस्टिंग तरीके से हम पढ़ते हैं यहाँ पे, है ना। Uh, नहीं नहीं अंजनी जी, बिल्कुल CAPF की क्लास चल रही है, CAPF की क्लास चल रही है, मैं आपको अभी बता दूंगी। मुझे लगता है इंग्लिश की क्लासेस शुरू कर दी गई है, जीके की क्लासेस एक दो दिन में शुरू हो जाएंगी, ठीक है। चलिए, बोल रहे हैं दूध मांगोगे खीर देंगे, कश्मीर मांगोगे चीर देंगे। अच्छा वाह, नहीं नहीं अंजनी, अंजनी बिल्कुल आपकी बात मैं देख रही हूँ और आपकी बात मैं सुन भी रही हूँ, तो यहाँ पे आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा, बिल्कुल क्लासेस चल रही हैं। चलिए, तो यहाँ पे आप देखेंगे कि 1937 के चुनाव, 1937 में 11, जैसे अभी आज लोग 28 स्टेट सुनते हो ना, यहाँ पर 11 स्टेट्स थे और उसमें से 6 स्टेट में कांग्रेस ने जीता था, कांग्रेस ने जीता था 6 स्टेट्स को, ठीक है। साइड हो जाए हम, बिल्कुल साइड हो गए हैं, ठीक है, पूरा ही साइड हो जाते हैं, बोर्ड ही से हट जाते हैं। अब देखो सवाल है कि भारतीय मुसल, मुसलमानों ने पृथक राज्य के लिए पाकिस्तान शब्द का प्रयोग किया। तो पृथक राज्य के लिए जो भारतीय मुसलमान, इसमें नहीं लिखना चाहिए क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो मुसलमान हैं लेकिन भारत के हैं, उनको पाकिस्तान नहीं चाहिए था। तो कुछ पॉलिटिकल लोग थे और पृथक राज्य सबसे पहले पाकिस्तान चौधरी रहमत अली ने कहा था, ठीक है, सबसे पहले चौधरी रहमत अली ने कहा था। अगला सवाल है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का वर्ष उन्नीस सौ उन्नीस सौ उनतीस में।
है ना। उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर अधिवेशन, जिसमें अंग्रेजों ने पूर्ण स्वतंत्रता की मांग के संकल्प अग्रगत किया, जिसका अध्यक्षता कौन है। अब देखिएगा लाहौर अधिवेशन के बारे में सवाल आता है। ये सवाल क्यों आता है? क्योंकि बात यहाँ से शुरू होती है, बात यहाँ से शुरू होती है। 1928 में एक रिपोर्ट आता है, इस रिपोर्ट का नाम होता है नेहरू रिपोर्ट। अब बहुत सारे बच्चों को लगेगा कि ये रिपोर्ट जवाहरलाल नेहरू ने बनाया है, लेकिन नहीं, उनके पापा जी ने बनाया। उनके पापा जी का नाम था मोतीलाल नेहरू। मोतीलाल नेहरू एक रिपोर्ट बनाते हैं और बोलते हैं कि इस रिपोर्ट के अनुसार हमें नहीं चाहिए आज़ादी, हमें चाहिए डोमिनियन स्टेटस। सर डोमिनियन स्टेटस क्या होता है? तो डोमिनियन स्टेटस ये होता है कि भले अंग्रेज हम पे रूल करे, लेकिन जो भी अधिकार है या जो भी डिसीजन लेने का ताकत है, जो भी आ, सोचने का ताकत है, वो हम पर छोड़ दे। लोगों ने कहा ऐसा थोड़ी हो सकता है, डोमिनियन स्टेटस तो आपको मिल जाएगा, चलो ठीक है। नेहरू जी जो कि जवाहरलाल नेहरू जी ने थे, अपने ही पापा के खिलाफ इन्होंने कहा कि नहीं, हमको डोमिनियन स्टेटस नहीं चाहिए, हमको चाहिए पूर्ण स्वराज, और हमको चाहिए पूर्ण स्वराज। इसीलिए उन्होंने उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर में, लाहौर के अधिवेशन में रावी नदी के किनारे झंडा फहराया था। किसने? जवाहरलाल नेहरू ने रावी नदी के किनारे लाहौर में पहली बार तिरंगा फहराया। और पता है कब? तो ये छब्बीस जनवरी, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ तीस की बात है। उसी दिन को हम याद करते हैं बीस साल बाद और अपने संविधान को लागू करते हैं, ठीक है। फिर नेक्स्ट आपसे पूछा जा रहा है कि प्रेसिडेंट बनने के पहले राजेंद्र प्रसाद जी प्रेसिडेंट बनने के पहले किस डिपार्टमेंट के थे, किस डिपार्टमेंट में थे Rajendra Prasad ji? Which department was held by Rajendra Prasad in the interim government formed in nineteen forty six? तो ये खाद्य व कृषि थे, खाद्य व कृषि थे, फूड एंड एग्रीकल्चर मिनिस्टर थे, मतलब डिपार्टमेंट में थे ये राजेंद्र प्रसाद जी। अगला सवाल है, सुभाष चंद्र बोस ने कांग्रेस को छोड़ दिया, कांग्रेस छोड़ने के पहले which party was found, which party was formed, party कौन सी बनी थी? तो फॉरवर्ड ब्लॉक बनी थी। कांग्रेस छोड़ने के पहले सुभाष चंद्र बोस जी जो हैं वो फॉरवर्ड ब्लॉक उन्होंने बनाया था। नेक्स्ट आप देखेंगे who presided over interim cabinet formed in nineteen forty six। तो 1946 में जो इंटरिम कैबिनेट बनी थी, इंटरिम कैबिनेट का मतलब क्या होता है? तो ये होता है अं-, अंतरिम, अंतरिम कैबिनेट, यानी कि देश आज़ाद होने के पहले वो प्रैक्टिस कर रहे थे कि अगर हमारा खुद का गवर्नमेंट बनता है, हमारा खुद का कैबिनेट बनता है तो वो किस तरह का होगा। तो वह इंटरिम कैबिनेट के अध्यक्ष किसको बनाया गया था? जवाहरलाल नेहरू जी को बनाया गया था। Who organized, who organized the famous Chittagong army, Chittagong army raid? तो चिटगोंग का आर्मी रेड सबसे पहले किसने ऑर्गेनाइज किया था? ये ऑर्गेनाइज किया था सूर्य सेन ने। सूर्य सेन ने चिटगोंग आर्मी को ऑर्गेनाइज किया था। हंटर कमीशन अपॉइंट किया गया था। अब यहाँ पे थोड़ा सा आपको दुख होगा क्योंकि हम इतिहास का एक सबसे ही काला दिन के बारे में आपको बताने वाले हैं, ठीक है। चलिए, तो शुरुआत होती है, शुरुआत होती है नौ जनवरी नौ जनवरी 1915 से सबसे पहले गांधी जी आए। गांधी जी कहाँ आए? तो गांधी जी भारत आए, ठीक है, गांधी जी भारत आ गए। अब गांधी जी ने क्या किया? केक काटा। केक का मतलब क्या होता है? गांधी जी चंपारण गए, बिहार में चंपारण है, ठीक है, चंपारण गए। उसके बाद गांधी जी अहमदाबाद गए, अहमदाबाद हुआ। फिर गांधी जी खेड़ा गए, ठीक है, तो खेड़ा गए। खेड़ा, अहमदाबाद और चंपारण, ये तीनों जगह क्या हुआ? गांधी जी ने सत्याग्रह किया। ये तीनों जगह क्या हुआ? गांधी जी ने सत्याग्रह किया, ठीक है, सत्याग्रह किया। अंडरस्टूड। अब गांधी जी ने जब सत्याग्रह किया तो ये सब चीज़ें चल गई। 1917 में ये हुआ और 1918 में ये दोनों चीज़ें हुई। लेकिन उस समय गांधी जी बहुत फेमस नहीं हुए थे, पॉलिटिकल लीडर नहीं बने थे। तो बहुत लोग क्या करते थे कि अपने मन से कहीं कहीं बम वम फोड़ देते थे और अंग्रेज़ इनसे परेशान हो गए थे। तो अंग्रेज़ों ने एक सबसे काला कानून अंग्रेज़ लेकर आते हैं और उस कानून का नाम होता है रॉलेट एक्ट। उस कानून का नाम होता है रॉलेट एक्ट। इसके तहत कहा जाता है कि यार मेरे को अगर शक भी होगा ना तुम पे, अगर हमको तुम पे शक भी होगा तो हम तुमको जेल में डाल देंगे और दो साल तक जेल में चक्की पीसिंग एंड पीसिंग और कोई जुडिशियल मजिस्ट्रेट के सामने तुमको नहीं लेके जाएंगे दो साल तक। तो ये सिर्फ शक के बिनाम पे, सिर्फ शक के बात पे यहाँ पर ये चला कि हम तुमको जेल में डाल देंगे, ठीक है। तो जब ये बात चल गई कि सिर्फ शक पे जेल में डाल देंगे, काला कानून, तो दो लोगों को इन्होंने कैद कर लिया। इनका नाम क्या था यार, अब इंस्टा इंस्टा पे हम नहीं है, ठीक है। तो दो लोगों को कैद कर लिया, एक का नाम था सैफुद्दीन किचलू और एक का नाम था डॉक्टर सत्यपाल मलिक। तो उसके बाद क्या हुआ कि एक दिवस था तेरह अप्रैल, बहुत ही सुंदर दिवस होता है, इस दिन वैसाखी का त्यौहार मनाया जाता है, लेकिन उन्नीस सौ उन्नीस के दिन ये सुंदर नहीं था। अमृतसर में एक बाग था जिसका नाम था जालियांवाला बाग, ठीक है। अभी एक ऐसा बात बताएंगे कि अगर सही में हिंदुस्तानी हो तो खून खौल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि जालियांवाला बाग है, इसका नाम क्या है? जालियांवाला बाग है ना, जालियांवाला बाग है। और यहाँ पर क्या हो रहा है जालियांवाला बाग में, यहाँ पर यहाँ पर आपका तेरह अप्रैल तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस के दिन अमृतसर में, कहाँ पे? तो अमृतसर में, ठीक है, अमृतसर में क्या मनाया जा रहा है? तो वैसाखी मनाया जा रहा है, ठीक है, वैसाखी मनाया जा रहा है, वैसाखी का त्यौहार मनाया जा रहा है। कुछ लोग जो हैं, कुछ लोग यहाँ पे कुछ लोग थे जो सैफुद्दीन किचलू और सत्यपाल मलिक के रिहाई के लिए आए थे कि इनको छोड़ दो, इन्होंने आपका कुछ नहीं बिगाड़ा है। लेकिन ज़्यादातर लोग जो थे, ज़्यादा लोग जल, I don't know why some people without it, ठीक है, तो ज़्यादातर लोग जो थे वो क्या कर रहे थे?
हाँ मैं बिहार से हूँ, बिल्कुल बिहार से हूँ। ज़्यादातर लोग जो हैं वो क्या कर रहे थे, वो आए थे वैसाखी मनाने। इसमें बूढ़े लोग थे, बच्चे थे, औरती औरत थे, इनोसेंट लोग थे। अब ये लोग बेचारे वैसाखी मनाने आए हैं और एक आदमी था जिसका नाम था रिचर्ड डायर। इसने सोचा, रिचर्ड डायर जो है मिलिट्री का आदमी था, इसने सोचा, जनरल था ये, ठीक है, कि इन लोग पे गोली चला देते हैं। बेचारे लोग आए हैं इनोसेंट जालियांवाला बाग में वैसाखी मनाने, मेला लगा हुआ है, बोल रहे गोली चला देते हैं क्योंकि ये लोग रॉलेट एक्ट के खिलाफ प्रदर्शन करने आए हैं। और एक उससे भी महाबेवकूफ़ आदमी था जिसका नाम था माइकल ओडायर, ठीक है, उधम सिंह ने फिर इसको बता दिया, ठीक किया बता दिया, ठीक है। माइकल ओडायर अमृतसर का गवर्नर था, अमृतसर का गवर्नर था। तो रिचर्ड डायर ने इससे गवर्नर से पूछा कि गोली चला दे क्या, तो गवर्नर ने कहा हाँ गोली चला दो। और एक ही इसका गेट था, एक ही गेट था, उसको ब्लॉक करके रिचर्ड डायर ने एकदम अंधाधुन फायरिंग कर दी, बच्चों पे, बूढ़ों पे, औरतों पे, महिलाओं पे, सब, और जो बेकसूर लोग थे सब पे फायरिंग कर दी। और एक कुआं था, बहुत लोग कुएं में कूद गए अपनी जान बचाने के लिए, कुएं में कूद के भी बच नहीं पाए और गोली से भी मर गए। तो रिचर्ड डायर ने ये काम कर दिया जालियांवाला बाग में 13 अप्रैल 1919 में। और क्यों क्यों? क्योंकि उनको लगा कि रॉलेट एक्ट, जो कि अंग्रेजों द्वारा एक काला कानून आया गया था कि ये लोग रॉलेट एक्ट के खिलाफ, रॉलेट एक्ट के खिलाफ प्रदर्शन करने आए हैं। और अंग्रेज इतने ही खराब थे, इतने कट्टर थे कि रिचर्ड डायर पे उन्होंने कोई केस मुकदमा नहीं किया, बस एक हंटर कमीशन लेकर आ गए, हंटर कमीशन लेकर आ गए कि कमीशन बताएगा कि इन्होंने सही किया कि गलत, और हंटर कमीशन ने नहीं बोला कि इन्होंने गलत किया। फिर इसका बदला तो लेना ही था, उधम सिंह ने माइकल ओडायर को मार दिया। तो ये इतिहास है, ये कहानी है, ये कहानी है जो हर भारतीयों को सुनानी है, आपको बतानी है, आपको पढ़ना होगा, जानना होगा कि जब आप बनना चाहते हैं एएसआई हेड कांस्टेबल और वर्दी मिलने वाला है आप लोगों को, आप पब्लिक के लिए काम करने वाले, आप जनता के लिए काम करने वाले, तो ये जज्बा जो हिंदुस्तान के लिए जज्बा है वो तो आपके दिल में होना ही होना चाहिए। इस जज्बा के बिना क्या करोगे वर्दी का? ऐसा तो बहुत सारी नौकरियां हैं, वहाँ चले जाओ, है ना। तो डिफेंस में इस जज्बे को होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। चलिए, तो अब कुछ करंट अफेयर्स के मेरे पास क्वेश्चन है जो अगर आप नहीं जानते हैं तो आपको पता होना चाहिए। तो करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, पहला सवाल है, देखो थोड़ा अंग्रेजी में लिखा रहता है, प्लीज़ बुरा मत मानना क्योंकि अंग्रेजी शब्द, अब ज़ैपोरेजिया को हम कैसे हिंदी में लिखेंगे, हमको नहीं आता उतना हिंदी। निम्नलिखित में कौन सा यूरोपीय का सबसे बड़ा परमाणु है? ये क्वेश्चन क्यों आएगा? क्योंकि रशिया ने यूक्रेन पर जब हमला किया तो इसी जगह को वो कब्जे में करना चाहते थे, ज़ैपोरीजिया, ठीक है, ज़ैपोरीजिया को कब्जे में करना चाहते थे और कहा था रशिया ने कि यूक्रेन में सबसे बड़ा क्या है, परमाणु ऊर्जा प्लांट है, तो इसीलिए इसको हमको कब्जे में रखना है। अगला सवाल है कि सीईओ जेट एयरवेज जो उड़ता है, सीईओ कौन बने हैं जेट एयरवेज के, तो इनका नाम है संजीव कपूर। बहुत जल्दी जल्दी करवा देते हैं। साइंस डे आप लोग मनाते हैं, है ना, साइंस डे आप मनाते हैं, तो साइंस डे हम मनाते हैं 28 फरवरी को, 14 दिन पहले तुम लोग कुछ और मनाते हो। खैर, तो व्लादिमीर पुतिन, व्लादिमीर पुतिन के बारे में बताया जा रहा है कि यार ये इतना बदमाशी कर दिए रशिया में कि व्लादिमीर ज़ेलेंस्की, व्लादिमीर ज़ेलेंस्की का नाम ज़ेलेंस्की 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 5 बार बोलो, ठीक है। ज़ेलेंस्की एक्चुअली कौन थे, यूक्रेन के प्रेसिडेंट हैं, इनका नाम पता होना चाहिए क्योंकि रशिया यूक्रेन 2022-2023 के लिए बहुत ज़रूरी है। तो व्लादिमीर ज़ेलेंस्की पे अटैक करवा दिया किसने, व्लादिमीर पुतिन ने। व्लादिमीर पुतिन जो है रशिया के हैं और इस कारण से क्या कहा गया, इनको सब सब अंतर्राष्ट्रीय फेडरेशन से हटा दिया गया और जूडो फेडरेशन इनको हटा दिया, ठीक है। चलिए, Who among the following led, देखिए अब आप जानते हैं कि राजस्थान रॉयल के कैप्टन का नाम क्या है, क्योंकि इस साल उनका निधन हो गया, तो शेन वॉर्न ऑस्ट्रेलिया के बॉलर हैं और ये राजस्थान रॉयल्स के कैप्टन थे और सबसे पहले राजस्थान रॉयल्स ने ही आईपीएल जीता था। याद है कि याद है कि नहीं? 14 जनवरी को क्या मनाते हो? 14 जनवरी को नहीं याद है? पुलवामा अटैक हुआ था वही मनाते हैं। क्या सोच रहे हो तुम? 14 फरवरी को, 14 फरवरी को पुलवामा, जनवरी बोल दिए, 14 फरवरी को पुलवामा अटैक के लिए आप काला दिवस नहीं मनाते हैं। चलिए नेक्स्ट समझेंगे कि देखिए पहली महिला, पहली महिला जो फाइनेंशियल रेगुलेटरी बोर्ड यानी वित्त नायिका बनी है, तो इनका नाम क्या है? माधवी पुरी बूच। सबसे पहली महिला जो सेबी की, सेबी की ये फाइनेंशियल रेगुलेटरी की चेयरमैन बनी है, तो इनका नाम है बूच। ठीक है, नेक्स्ट आप देखेंगे ऑटोमेशन ट्रेन कोलिजन, अगर दो ट्रेन आएगा और पटाख से बूम टक्कर हो जाती है ना, तो टक्कर से बचाने के लिए कौन सा हमने ऐप बनाया है? टक्कर से बचाने के लिए हमने कवच बनाया है। कवच जो है वो ट्रेन को टक्कर से बचाएगा। और वन जीव, वन जीव दिवस से कब मनाते हैं हम? 3 मार्च को मनाते हैं। इस साल मेक्सिको ओपन कौन से लॉन टेनिस खेलने वाले प्लेयर ने जीता है? क्या ये राफेल नडाल हैं या डैनियल मेंडेवे है? चलो ये दोनों तो नहीं है, ठीक है, ये है या ये है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अगर आपको मेरी क्लास अच्छी लगती है और लगता है कि मैडम काम तो चल जाएगा, तो 8 बजे हम रोज़ इसी चैनल पे करंट अफेयर्स पढ़ाते हैं और 3 बजे रोज़ जीके पढ़ाते हैं, तो जीके और करंट अफेयर्स के लिए आप वहाँ पे जुड़ सकते हैं। बाकी कैसा लगा क्लास, समझ में आया कि इस तरह से कोई स्पेशल क्लास आपको चाहिए सीआरपीएफ के लिए, सीआईएसएफ के लिए, जिस एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, डिफेंस में जाने का सपना लेकर रखे हुए हैं, तो जो संजोए हुए हैं वो सपना आप अपने पास रखेंगे, उसको हम थोड़ा सा एनर्जी दे देंगे ताकि वो लिफ्ट हो जाए और आप लोग भी उड़ान भर सके, है ना। फिर गाना बादल पे पाँव है। तो होपफुली आपको सेशन पसंद आया होगा। अगर लग रहा है कि मैम मुझे पढ़ना है आपसे जीके, या पूरी टीम से जीके पढ़ना है, मैथ्स पढ़ना है, रीजनिंग पढ़ना है, इंग्लिश हिंदी पढ़ना है और अपने सपने को पूरा करना है, तो बिल्कुल आप हमारे साथ पढ़ सकते हैं। और साथ में अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूँ तैयारी कहाँ से की जाती है। अगर आप गूगल पे आते हैं और गूगल पे इस तरह से आप जाते हैं Adda247.com पे, और इस वेबसाइट पे जाते ही आप ऑल कोर्सेज में क्लिक करते हैं, यहाँ पे ऑल कोर्सेज हैं, जैसे आप क्लिक कीजिएगा आप डिफेंस पे आइएगा। डिफेंस पे आपको सीआरपीएफ और सीआईएसएफ सारी क्लासेस मिल जाएंगी, ठीक है। जैसे मान लीजिए आप सीआरपीएफ एग्जामिनेशन में हेड कांस्टेबल और एएसआई की तैयारी कर रहे हैं, तो हमने आपके लिए डिस्काउंट निकाल दिया है, 5999 का ये बैच है। अगर आप यहाँ पे व्यू ऑफर्स में जाते हैं बाय नाउ पे और यहाँ क्लिक करते हैं, कोड है हमारे पास Y332 Y332, और इस पर क्लिक करते हैं और क्लिक करके क्या करते हैं यहाँ पे, यहाँ पे तेरह सौ तेरह सौ अस्सी रुपये का लगभग आपको ये बैच पड़ेगा। आपको इसमें हिंदी इंग्लिश दोनों, ठीक है, GK current affairs, reasoning, maths, सब चीज़ की तैयारी आपकी हो जाएगी। तो आप इसमें आकर पढ़ाई कर सकते हैं। सीआरपीएफ का ये बैच है। अगर लगता है कि सीआईएसएफ की तैयारी के बारे में बता दीजिए, तो यहाँ पे देखिए फिर से हम डिफेंस पे क्लिक किए हैं और सारे बैचेस आपके सामने हैं। ये सीआईएसएफ का हमारा बैच है और ये बैच चल रहा है, ये भी 24 तारीख से शुरू हो चुका है ये बैच। तो CISF head constable और एएसआई का हमारा बैच है जो कि छः हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का है। लेकिन यहाँ पे अगर हम एक प्यारा सा कोड इस्तेमाल कर लेंगे, मेरा कोड है प्यारा सा, इसको इस्तेमाल कर लीजिए, सबसे ज़्यादा डिस्काउंट देता है 332, ठीक है। तो वाई तीन सौ बत्तीस और ये सोलह सौ नौ रुपये में आपको ये बैच मिल जाएगा। सारी सब्जेक्ट्स आपकी बिल्कुल ही कंप्लीट हो जाएंगी। हाँ, ये बहुत सस्ता है, सोलह सौ नौ रुपये में बिल्कुल आपको ये पूरा सीआईएसएफ का बैच मिल जाएगा। लेकिन कोड याद रखेंगे, कोड यही इस्तेमाल करेंगे वाई तीन सौ बत्तीस, ताकि सबसे ज़्यादा आपको डिस्काउंट मिल जाए, ठीक है। होपफुली कि क्लासेस मज़ा आया होगा, सेशन आपको समझ में आया होगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। आज हमने ज्योग्राफी और हिस्ट्री के क्वेश्चंस बनाए हैं, अगर आपको अच्छा लगेगा तो इस तरह से हम बहुत सारे क्वेश्चंस और बनाएंगे। तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे कि ये क्लास कैसा लगा, और होपफुली आपका कोई भी समय बर्बाद नहीं हुआ होगा। आपका समय बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप डिफेंस की तैयारी कर रहे हैं, तो हमने आपके समय का ध्यान रखते हुए जल्दी जल्दी में आपको बहुत सारे क्वेश्चंस बनवा दिए हैं। Thank you for the session, all the very best और जय हिंद। आपका सपना ज़रूर पूरा हो।